Hello, Good Morning, Third Class, Myself, Neha Verma, तो शुगरते माची क्लास, आज हम करेंगे English Grammar में Chapter 8, Executive, तो Executive means होता है, a word that qualifies noun or pronoun, इसको हम इंदी में कहते हैं, विशेशन, तो जो word noun or pronoun को qualify करते हैं, वो क्या कहलाते हैं, adjective कहलाते हैं, तो यहाँ पे देखो question है, write a few words to describe them, तो यहाँ पे कुछ pictures बनी हैं, और उनके बारे में हमें कुछ words लिखना है, उनको describe करने के लिए, तो पहली picture बनी है rabbit की, तो यहाँ पे आप इसको pink लिख सकते हो, यहाँ funny लिख सकते हो, then graceful, cute, मैंने rabbit को इन तीन words से describe किया है, then mushroom को मैंने tasty, red or two से describe किया है, back को pink, beautiful और big से describe किया है, बैलून को two number है न, two balloon है, एन colourful है, और attractive भी है, तो इन तीन words से मैंने describe किया है, यह क्या है, hen है यह कौक है, तो यह one है, तो मैंने one लिखाया है, colourful है, तो colourful लिख है, और यह the fast है, तो मैंने इसको fast लिखा है, क्योंकि यह जब द आप जब इसको पकड़ने जाओ यह कि भाग जाती है तो इस वज़से इसको मैंने शाई वर्ड से डिसक्राइब किया है तो अब एकसरसाइस बीबी क्या करना है कि जो पिक्चर लास्ट एकसराइस में यह सारी पिक्चर देखी थी उनी के बारे में हमें एक sentence frame करना है और उस एक word का use करना है जो कि हमने वहाँ पर mention किया है तो यहाँ पर लिखा है funny rabbit is eating red carrots तो हमने यहाँ पर mention किया है na funny तो हमारा जो word आया है यहाँ पर mention हो गया है then mushroom को हमने tasty से भी describe किया तो there is tasty mushroom in garden तो ऐसे ही मैंने सिर्फ five sentences जो है बनाए है आपको six से लेके nine sentences जो है अपने आप बनाने है कोशिश करना अगर नहीं आते तो आप उससे पूचतर otherwise बहुत ही जादा easy है तो अब हम अपना next subject देखते है then Hindi में part वचन के प्रशन उत्तर आजम करेंगे तो इसका पहला प्रशन है वचन से क्या पता चलता है तो इसका उत्तर है वचन से वस्तू की संख्या का बोध होता है या लिख सकते हो वचन से वस्तू की संख्या का पता चलता है ठीक है दोनों एकी चीज है देन सेकेंड है वचन के कितने भेद हैं तो इसका उत्तर है वचन के दो भेद हैं एक वचन और बहुचन तो यह दोनों कोशन आप अपनी नोट बुक में लिखोगे और इसको लर्ण करोगे अब हम अपना नेक्स सब्जक्ट देखते हैं देन इविश में चैप्टर 10 के कुशन आंसर आजम करेंगे तो चैप्टर 10 है हमारा मीन्स और कॉमिनिकेशन है हमारा चैप्टर 10 है तो चैप्टर 10 का पहला कुशन है वट डियो मीन बै साइन लैंगवज तो इसका मतलब है sign language means the talking without speaking मतलब बिना बोले जो है आप बात करना जो क्या कहलाता है sign language कहलाता है जो आप किशारों में बात करते हो then second है what was the use of telegram तो इसका आंसर है the telegram was used to send urgent messages then third है who is preparing a letter तो इसका आंसर है आसिफ is preparing a letter then fourth है who delivers our letter and parcel तो इसका आंसर है postman then fifth है what is the use of speed post और courier तो इसका आंसर है they are used to send urgent letter ठीक है तो यह question answers आपको अपने note book में करने है और इनको learn भी करने है तो आज के लिए बस इतना ही बाकि हम कल की class में तब तक लिए बबाए take care